सलाम नमस्ते दोस्तों, क्या हाल है। मैं हूं Sahidul Alam और आप देख रही है bideshi Bandhu. तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो के शुरू में ही आपको एक कहानी सुनाऊंगा। कहानी इसलिए जरूरी है क्योंकि भारत अगर चौथा टेस्ट मैच जीत जाती है तो इसी कहानी की बदौलत जीतेगी। तो कहानी कुछ ऐसा है कि एक छोटी सी बच्चे को प्रोफेशनल cricket खेलना है और प्रोफेशनल cricket खेलने के लिए किट बैग चाहिए और ये किट बैग छह हजार रुपया का आता है। घर वाले के पास इतना पैसा ही नहीं थे कि किट बैग खरीद के दे। तो इस छोटा सा बच्चा ने अपने आप को बाथरूम के अंदर बंद कर लेता है और रोने लगता है। माँ अपने बच्चे को रोते हुए देखकर अपना सोने का चेन बेच देता है और बच्चे का बाप को कहती है एक किट बैग खरीद के लाने को। धन्य है वो माँ जिसकी सेक्रीफाइस की बदौलत बच्चे को किट बैग मिला और उस बच्चे ने cricket खेलना शुरू किया और उस लड़के का नाम है Dhruva Jurel और उनकी 90 रन की पारी ने इंडिया को लगभग हार की कगार से बचा लिया है। अगर साथ बताओ तो जब तीसरे दिन की खेल शुरू हुआ तो मुझे ज्यादा उम्मीद नहीं था। हम करीब 130 रन से पीछे थे और हमारे हाथ में सिर्फ 3 ही विकेट था, लेकिन इन तीनों ने भी जान लगा दिया। Kuldeep Yadav ने तो दिल जीत लिया। Kuldeep Yadav ने जिस तरह से डांट कर इंग्लैंड की गेंदबाजों का सामना किया, मेरा तो दिल गार्डन गार्डन हो गया। भाई ने 100 से ज्यादा गेम खेली, यानी Dhruva Jurel की बात उन्होंने सबसे ज्यादा गेम खेला इंडिया के लिए और दिन का सबसे मुश्किल वक्त यानी पहला घंटा निकाल दिया। 28 रन बनाकर Kuldeep Yadav एंडरसन की गेम पर आउट हो गए, लेकिन इंडिया के लिए दिन का हीरो रहे Dhruva Jurel. राशि टेस्ट खेलने से पहले Dhruva Jurel की यह इच्छा थी कि यहाँ पर वो अच्छा परफॉर्म करे और महेंद्र सिंह धोनी जो उनकी आइडल है वो मैच देखे। हालांकि महेंद्र सिंह मैदान पर तो नहीं आ पाया, लेकिन Dhruva Jurel छा गया। Dhruva Jurel ने जो 90 रन बनाए वो तो शतक नहीं हुआ, लेकिन शतक से कभी कम नहीं था। Dhruva Jurel की वजह से टीम इंडिया ने 300 का आंकड़ा पार कर पाया। टीम इंडिया ने कुल रन बनाए 307, 10 विकेट के नुकसान की बात। इंग्लैंड को जहां 100 रन की लीड मिल सकती थी, वहां सिर्फ मिला 46 रन। इसके ऊपर अश्विन अन्ना जिनको दूसरी इनिंग्स में बॉलिंग ओपनिंग करने के लिए दिया गया, उन्होंने जल्दी ही टीम इंडिया को एक ही ओवर में 2 विकेट मिला दी। पहले डकैत का और फौरन बाद ओली पोप को आउट कर दिया। ऐसा लगता है ओली पोप ने अपना हिस्से की रन पहला ही मैच में बना लिया था और अश्विन अन्ना इतने पर ही नहीं रुका, पिछले मैच की सेंचुरियन जो रूट को भी अश्विन अन्ना ने आउट कर दिया। लेकिन इंडिया की दिक्कत बढ़ा रहे थे क्रॉली, लेकिन उनका काम तमाम किया Kuldeep Yadav ने। और उसके बाद हमें लगा कि बेन स्टोक्स का विकेट हमें जल्दी नहीं मिलेगा। एक बार तो अंपायर कल ने बेन स्टोक्स को बचा लिया, एक बार तो बेन स्टोक्स एलबीडब्ल्यू भी हुई, लेकिन किसी ने अपील ही नहीं की। लेकिन चाय से पहले Kuldeep Yadav ने बेन स्टोक्स का काम तमाम कर दिया। चाय तक इंग्लैंड का कुल स्कोर हो गया 120, 5 विकेट के नुकसान की बात।
कुल मिलाकर लीड हो गया था 166। चाय की फौरन बाद पहला ही गेम पर रविंद्र जडेजा ने बेस्टू को आउट कर दिया। चाय के बाद इंडिया की गेंदबाजों ने इंग्लैंड के बल्लेबाजों को बहुत ज्यादा सताया। अश्विन अन्ना ने इस मैच में 5 विकेट पूरा की। अश्विन अन्ना और Kuldeep Yadav की वजह से इंग्लैंड की टीम 145 पर ऑल आउट हो गए और टीम इंडिया को राशि टेस्ट जीतने के लिए टारगेट मिला 192 का। इंडिया की दोनों ही बल्लेबाज जब मैदान में उतरी, Rohit Sharma और जायसवाल बहुत ही शानदार उन्होंने बल्लेबाजी की और दिन का खेल खत्म होने तक 40 रन बना लिए थे बिना कोई विकेट गवाए। इसका मतलब हमें जीतने के लिए आप सिर्फ रन चाहिए 152 और इंग्लैंड को चाहिए पूरा 10 विकेट। क्या लगता है आपको, क्या इंडिया यहाँ पर जीत पाएगा या पलटवार करेगा इंग्लैंड वाले? इसी के साथ आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।